साइनस की बिवेंबारी बहुत आम है सरदी की मौसम में नागबंद होना आदे सर में बह rất तेजल दर्द होना या नाग से पानि गिरना समान ने हो सकता है लेकिन अगर आप ये सोच रहे हैं कि ये तो सिर्फ मौसम बदलने की वज़़ से ही होता है तो साफधान हो जाएए क्योंकि आप गलत भी हो सकते हैं दरसर ये sinus के लक्षन है sinus शरीर के स्कल में हवा भरी हुई एक cavity होती है जो हमारे सिर को हलका पन गशास्त वाली हवा लाने में मदद करती है सांस लेने में अंदर आने वाली हवा इस थैली से होकर लंग्स तक जाती है थैली में हवा के साथ आई गंदगी यानि धून और दूसरी तरह की गंदगीयों को रोग कर बाहर भेका जाता है Sinus का मार्ग जब रुख जाता है यानि कफ निकलने का मार्ग रुख जाता है तो ये sinusitis बिमारी हो सकती है कुछ लक्षन आवाज में बदलाओ, सिर में दर्द, सिर का भारी होना नाक या गले में बलगम आना हलका बुखार, आखों में पलकों के उपर या दोनों किनारों पर दर्द होना तनाव या निराशा है चेहरे पर सूजन वनाक से पीला या हरे रंग का रेशा भी गिरता है कैसे होता है साइनस का इलाज पहले साइनस में जमि गंद्गी को निकालने के लिए इसे पंक्रड किया जाता है दूर्वीन चिकित समितेट से साइनस के दर्वाजे को चोड़ा कर दिया जाता है साइनस की बिमारी के शर्वात में दवाईयों से इलाज संभव है लेकिन अगर वक्त रहते इसका इलाज ना कराया जाए तो ओपरेशन कराना ज़रूरी हो जाता है अक्सर ये देखने में आता है कि कई लोग सर्दी हो जाने को समाने बाद समझते हैं और इसे अंदेखा करते हैं सर्दी तो अक्सर 3-4 दिनों में ठीक हो जाती है लेकिन इसके बाद भी इसका संक्रमन जारी रहता है अगर नहीं चाहते हैं कि साइनस ओपरेशन की स्टेश तक पहुँचे तो साफधानी बरतना समझधारी का काम है साइनस से बचाव के उपाए स्टीम बारी बारी दोनों नाख साफ करने के बाद एक बरतन या स्टीमर में लगभग 300 मिली लीटर पानी लेकर उबलने तक गरम करें जब उबलने लगे तो डॉक्टर द्वारा बताई गई दवा उचित मात्रा में डाल कर पंखेवा कूलर बंद कर कपड़ा धब कर नाख वर मूँ से लंबी लंबी सास आठ से दस मिनट तक ले सिकाई गर्म कपड़ा या फिर गर्म पानी की बोतल गालों के उपर रख कर सिकाई करने चाहिए ये पट्रिया लगभग एक मिनट के लिए तिन में तीन बार करने चाहिए इससे काफी आराम मिलता है नाख की सफाई नाग की सफाई करने से भी सिर्दर्थ कम करने में काफी मदद मिलती है माना जाता है कि नाग की जिल्दी पर अनेक प्रकार के वाइरस है बैक्टीरिया, फपूंडी, धूर मिट्टी के कंड, एलर्जी करने वाले कंड बधुआ आधी के कंड होते है जिनको साफ करने से बिमारी को आगे बढ़ने से रोका जा सकता है नाग को साफ करने के लिए आधा गलास गुन-गुना पानी लेकर उसमें एक चमश, मीठा सोड़ा या एक चुटकी नमक मिलाना चाहिए फिर एक हाथ की हतेली में लेकर नाग में पानी खीट कर आगे निकाल देना चाहिए इस प्रक्रिया से नाग बिल्कुल साफ हो जाती है तथा सिरदर्थ में आराम मिलता है आगे भी ऐसी जानकारियों के लिए जुड़े रहिए हमारे यानी दिर्राइजिंग न्यूस के साथ खृप्या, लाइक, शेर और सब्सक्राइब करें हमारा यूट्यूब चैनल दिर्राइजिंग न्यूस और लोग ओन करें www.derisingnews.com पर धन्यवाद